नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस्टोंडिना इन इंडिया पर अभी के ताजा तरिन हालात कल्याडी महाचल के साथ राइपूर के नामी होटल दे पैट्रियेशन ते दस लाख के जेवर और नगदी का बैगवा चोरी अग्याच चोरू की तलाश पुष्टी बुरिस मामले का परदाफार्श लोगों को फसाद कर ब्लैक मैल करता था गिरों ब्लैक मैल करने के मामले में दो शातिर महिला सही चाहर लोग रुपतार नौ फरवरी को बारा बच कर पैगाल दे पर शासी पहुंचेंगे सीम योगी आदे तिनार फरवरी को प्रदान मंत्री नरेल मोडी भी आएगे शासी रायपू रोड इस्ते शहर के नामी होटल दे बैट विशन में एक विवहा समारों के दौरान दसलाक रुपे के जेवर और नगदी से भरा बैग अग्याद चोरों ने पार कर दिया घटना के दौरान मंच पर दौला दौलन लोगों से शुप कामना है ले रहे थे जिस जगह से चोरी हुई है वहाँ कोई सीसी टीवी कैमरा भी नहीं लगा था अलवर्ता घटनासल के पास से देशी शराग की बोतले जरूर मिली है अलकत्रा के राजु अरोरा के बेटे राहुल अरोरा की शादी राजदन गाओं के ग्रोवर परिवार की लड़की से साथ फरवरी को राइपुर रोड इस्तित होटल पैट्रिशियन में रखी गई थी गायब जेवरो में छे तोले का कड़ा पांच तोला चेन दो तोले की अंगुठिया वर एक तोले का ब्रेस्ट था इसी बैग में लोगों ने नगत उपहार भी रखे थे दूले की बुआ ने ये बैग पकड़ा था जिसे तस्वीर खिचवाने की लोगों ने मंच के नीचे रखा इसी बीच बैग पार हो गया आसपास बैग की खोजबिन की गई पर नहीं मिरा रात में ही हुई चोरी की रिपोर्ट सिरगट्टी थाने में दर्स कराए गई पु जैसे फोटो की चाने के लिए खड़े वे हैं और बैग को नीचे रखे हैं चेयर में चेयर से बैग गायब हो गया है उसमें छे तोले की कड़े थे और पास तोले की चैन थी और अंगूठियां दो तोले की थी एक तोले का ब्रेसलिट था और एक लाग रुपय कैश था व पिछे से किसी ने बैग साइट से फेका है बैग और बैग गायब हो गया है नागौर के परबसर पुलिस ने हनी ट्रैप मामले का परदाफाश किया है अगिरों लोगों को फसा कर ब्लैक मेल करता था एसपी गगंदिक सिंग्ला के निरदेश पर पुलिस ने बताया कि प्य ये वैवसाई गया था इसके पास दस दिन बाद एक ममता नाम की महिला का फोन आया और उसने उसे मीठी मीठी बातों में फसा लिया इसके बाद महिला ने वैवसाई को मिलने के लिए परबसर जेल के पास बुलाया वैवसाई कि शर्मा जब करी तीन बजे परबसर पहुँ करेगा तो उसकी अश्ली रिकॉर्डिंग पुलिस को सुना कर उसे फसवा देंगे इसके बाद वैवसाई ने छिपते छिपाते अपनी पत्नी और परबसर पुलिस को इसकी सूचना दे दी मौके पर पहुँचकर पुलिस ने आरोपियों को गिरफतार कर लिया पुश्टाच में आरोपियों महिला ने बाते कर फसाने की बात को बुली उसको दो वरतों ने और दो आदमी ने अपरण कर लिया है और वो एक लाक रुपया नगदी मांग रहे हैं उसको छोड़ने के हैं इस चीज पे फिर हमने उसकी आगे ट्रेस किया उस आदमी को तो वो उदर मीठली साइड में कहीं जंगलों में उसको छुपा रखा था रहा ह कि वो पैसे डिलिंग करने कोशिज कर रहे हैं पार्टी को हमने वहाँ भेजा और पुलिस की घहराबंदी करवाई पुलिस की घहराबंदी को देखके और वो लोग इसको वहां से लेके और बोले रुगाडी में डालके और उसके खिलाप के इस दर्ज गराने के लिए पुलाया गया परबसर परबसर बुला करके और पपू जाट और दूसरा जो यहां का इस्तान यह बनवारी बागरिया है इन दोनों ने एक मोव उसमें बोलेरो गाड़े में डालके और दोनों उसको अपरण कर लिया और उससे पैसे बांगे उत्तर प्रदेश के सीम योगी आदितिनात का 9 फरवरी को जहांसी आगमन है इसके साथ ही 15 फरवरी को प्रधान मंतरी नरेंडर मोदी का भी जहांसी आगमन हो रहा है इसको लेकर प्रशाशन तैयारियों में जुटा हुआ है आज जहांसी के जिलादिकारी शिर सहाय अवस 12 बचकर 45 मिनिट पर भोचपा मंडी पहुँचेंगे इसके बाद 12 बचकर 45 मिनिट से 1 बचकर 30 मिनिट तक जन प्रतिन इंडियों के साथ प्रधान मंतरी की प्रस्तावित त्यात्रा की तैयारियों को लेकर बैठक करेंगे वियापम की दमनकारी नीतियों के खिलाफ दिव् भाचपा में भी थी वैसी ही कॉंग्रेस में बताई है बिरपूर्ट न्यूस 29 इंडिया मनसौर में नगरपालिका के सबी गेट के उपर महिला करिमियों ने ताले लगा दिये और गेट धरने पर बैठ गई महिला का कहना है कि जब तक हमें काम पर नहीं रखा जाएगा और हमारी तंख्वा नहीं दी जाएगी तब तक नगरपालिका के गेट के ताले नहीं खोले जाएंगे महिला कर्मियों ने बताय कि सच्चता सर्वेक्शन के अंतरगत हमें काम पर रखा गया था और कहा गया था कि ये काम कभी खत्व नहीं होगा लेकिन उसके बाद सीएमो सवीता पधान ने हम सभी महिलाओं को काम पर आने से मना कर दिया महिलाओं की संख्या 150 के करीब है जिनको काम से हटा दिया गया है जबकि सभी महिलाएं ढाई मेहने से इस काम को करती आ रही है उनका एक ही कहना है कि जब तक काम पर नहीं रखा जाएगा तब तक धरनाक खत्म नहीं होगा और नहीं नगरपालिका के गेट के ताले खुलेंगे बेरिपोर्ट न्यूस्टोडी 9 इंडिया अभी की खबरों में फिलाल इतना ही लगातार खबरों के लिए बने रही नियूस्टोडी 9 इंडिया के साथ एक देश तारे बदेश